हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे HAL की, Hindustan Aeronautics लिमिटेड की, जिसका जो प्राइस है बिल्कुल अपने जो ब्रेकआउट लेवल है उसके आसपास है और हो सकता है वो ब्रेकआउट इस बार देता हुआ नजर आए। तो देखते हैं किस टाइप का चार्ट स्ट्रक्चर है। आप देखेंगे 2018 से चार्ट हमने लगा रखा है और इस टाइप का चार्ट स्ट्रक्चर आपको दिखाई देगा। एक यहाँ पर ब्रेकआउट होता हुआ नज़र आ रहा है और एक काफ़ी अच्छा जो अकोमुलेशन नीचे के लेवल से इस टाइप से हुआ है। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा एकमुलेशन है। और जो मैंने आपको लाइन बताई ये वाली जिसके ऊपर ब्रेकआउट हो सकता है, आप देखिए पहले इस लेवल के आसपास स्टॉक था, अगेन जो है नीचे से स्टॉक इस लेवल तक पहुंचा, अगेन करेक्शन होती है, फिर स्टॉक धीरे धीरे इस लेवल तक पहुंचता है। तो यहाँ पर देखिए वीकली चार्ट के ऊपर 61.73 की आरएसआई है जो कि स्ट्रेंथ को शो कर रही है कि यहाँ पर स्टॉक जो है स्ट्रेंथ पकड़ता हुआ नजर आ सकता है। आप देखिए जब नीचे के लेवल से स्टॉक चला है तो जो लो है इसके पहले यहाँ पर एक लो लगता है, उसके बाद फिर यहाँ पर लो लग रहा है, यहाँ पर लो लगा, अब इसने यहाँ पर बेस बनाया और इसके बाद यहाँ पर बेस बनाया। तो जो लो है वीकली बेस के ऊपर वो ऊपर होते चले जा रहे हैं और ये काफ़ी अच्छा स्ट्रक्चर को शो करता है कि स्टॉक यहाँ पर ब्रेकआउट कर सकता है। नीचे के लेवल से बात करें तो इस टाइप का एक चार्ट पैटर्न है इसका जो कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग मोमेंटम को शो कर रहा है कि स्टॉक यहाँ से भी काफ़ी ऊपर जाता हुआ नज़र आ सकता है। तो यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है कि स्टॉक ने यहाँ पर पहले भी एक बार ब्रेकआउट दिया, इस लेवल के ऊपर अच्छा कंसोलिडेशन हुआ और उसके बाद स्टॉक ने यहाँ पर ब्रेकआउट दिया पर वो सस्टेन नहीं हो पाया और यहाँ पर जो है स्टॉक ने फिर से इसी लेवल के आसपास आप देखेंगे आता हुआ नजर आया। तो यहाँ पर एक ब्रेकआउट होता है, ऊपर जाता है स्टॉक, फिर से रिट्रेस करता है। ये रिट्रेसमेंट काफ़ी अच्छी थी, हैवी थी और उसके बाद स्टॉक जो है फिर से देखिए जो ब्रेकआउट है जो मल्टी ईयर्स का उसके ऊपर दिखाई दे रहा है हल्का सा, बट ये सस्टेन करता है नहीं करता उसके ऊपर बात करेंगे। तो इसके बाद देखिए डेली चार्ट के ऊपर ये पूरा का पूरा चार्ट स्ट्रक्चर आपको इस टाइप से दिखाई देगा। जैसे मैंने बताया कि यहाँ पर स्टॉक जो है एक अच्छा कंसोलिडेशन हुआ ब्रेकआउट पॉइंट आने से पहले और उसके बाद स्टॉक ने नीचे के लेवल भी अच्छे बनाए यहाँ पर और उसके बाद ब्रेकआउट होता है दोनों ही लाइंस के ऊपर। तो आप देखिए और उसके बाद क्या होता है कि जब एक ने हाई लगाया साढ़े सत्रह सौ रुपये के आसपास का, यहाँ पर ब्रेकआउट देने के बाद स्टॉक जो है इस लाइन के साथ साथ नीचे आया और एक अच्छा रेजिस्टेंस फेस कर रहा था। देखिए कहीं पर भी इसने इस लाइन को ब्रेक नहीं किया। ये काफ़ी अच्छी चीज़ है कि ये जो चार्ट स्ट्रक्चर को इसने फॉलो किया। अब स्टॉक ने एग्जैक्टली देखिए इस लाइन के आसपास ही बेस बनाया और यहाँ से अच्छा जो है बाउंस बैक किया और इस लाइन को इसने ब्रेक कर दिया और कैंडल भी काफ़ी अच्छी बनी है, जिस कैंडल के उम्मीद थी कि हैवी वॉल्यूम के साथ ये चलनी चाहिए। सेकेंडली आप देखेंगे ये वाला जो रेजिस्टेंस जोन था इसको भी इसने ब्रेक किया है यहाँ पर, तो बिल्कुल स्टॉक इसके ऊपर निकलता हुआ नजर आया सोलह सौ आठ रुपये के आसपास आप देख सकते हैं क्लियरली। तो यहाँ पर दो ब्रेकआउट्स होते हुए नजर आए हैं। पहला ब्रेकआउट इस लाइन का है जो कि बिल्कुल हम हर चार्ट में बताते हैं कि इस लाइन का जब भी ब्रेकआउट होता है तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है। तो यहाँ पर ब्रेकआउट होता हुआ नजर आया, काफ़ी दिन से इसकी उम्मीद थी। और सेकंड जो ब्रेकआउट हुआ है मल्टी ईयर्स जो है उसका ब्रेकआउट होता हुआ नजर आया। तो दोनों ही ब्रेकआउट अच्छे हैं। तो यहाँ पर स्टॉक का देखना होगा किस टाइप से स्टॉक आगे बिहेव करता है। अगर देखें इसे टू आवर्स टाइम फ्रेम के ऊपर तो आप देखेंगे इस टाइप से पूरा का पूरा चार्ट स्ट्रक्चर है। लास्ट की जो कैंडल है देखिए ये वाली कैंडल जो है एग्जैक्टली इस लाइन के आसपास आके रुक गई थी, बट जो बाद की कैंडल है उसने उसके ब्रेकआउट दिया है। तो यहाँ पर एक अच्छा चार्ट स्ट्रक्चर बनकर आया है। साढ़े पंद्रह सौ रुपये के नीचे के लेवल है, पंद्रह सौ सत्तर के आसपास स्टॉक आपको मिलता है तो बिल्कुल लेके रखिए। और यहाँ पर जो है ब्रेकआउट एक सस्टेन अगर होता है तो बिल्कुल ये स्टॉक जो है अब साढ़े सत्रह सौ की ओर बढ़ता हुआ नजर आएगा। तो एक अच्छा मोमेंटम यहाँ से शेयर पकड़ सकता है। पंद्रह सौ सत्तर का नीचे स्टॉप लॉस आप बिल्कुल रख के चलिए। अगर स्टॉक जो है इससे नीचे जाता है तो आप इसके अंदर से स्टॉप लॉस लगा सकते हैं अगर आप ट्रेडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से बने हुए हैं। अगर थोड़ा सा पेशेंस रख सकते हैं तो स्टॉक जो है सत्रह सौ पचास रुपये के आसपास बिल्कुल पहुंचता हुआ नजर आएगा। यहाँ पर एक रजिस्टेंस है, यहाँ से स्टॉक पहले भी नीचे आया था। अगर इस लेवल को ब्रेक करता है तो स्टॉक जो है उन्नीस सौ चालीस तक के लेवल भी दिखाता हुआ नजर आ सकता है। थोड़ा सा पेशेंस रखना होगा क्योंकि अच्छा ब्रेकआउट इसका हुआ है और आने वाले टाइम में इसका भी ब्रेकआउट होता है तो काफ़ी अच्छे रिटर्न्स बना के दे सकता है। Thank you, धन्यवाद।